कि नमस्कार में ममदासीफ और आप देख रहे हैं इस पे नई नियो एक ऐसा वीडियो जिसको देख कर आपकी होश शूर चाहेंगे एक ऐसा वीडियो जिसको देख कर आप खुद ही तिल मिला चाहेंगे और वो कोई आवर नहीं इस वकर सबसे उभरता हुआ चेहरा का एक हिस्सा यूवा करहिया कुमार का धमाकेदार वीडियो आया दर्शो को जो मुदी सरकार को चुन चुन कर उनके नीतियों पर हमला कर रहा है उनकी नियत कैसे खराब है जनता को लेकर क्या सोच रही है तो तमाम चीज़ों को लेकर ये संसनी खेच खुलासे वाला मूदी सरकार की सच्चाई जमीनी हकीकत किस तरीके से जो मीडिया नहीं बता रही है वो कनहिया कुमार जो अपने बातों से कह रहे है देखिए सुनिया और समझी क्या कह रहे है पहले सर आपको थैंक यू और जो यहां सब लोग हैं सारे जो हमारे प्रेस के साथ ही है उनको गूड मॉर्निंग नमस्कार आप लर्न वन तेलगू वर्ड अंदर के नमस्कार अंदर की नमस्कार मैं सबसे पहले आपका स्वागत करता हूँ और हिंदी में बोलूँगा इसके लिए आपसे माफी चाहता हूँ आपकी भाषा तेलगू है लेकिन मुझे तेलगू आती नहीं है आती तो जरूर तेलगू में बात करता क्योंकि हमारी नजर में भारत जोरो यात्रा की नजर में सारा भाषा, सारी भाषाएं एक समान है, सब भाषा सारे लोगों की मातरी भाषा जो है उसको हम बराबर का रिक्वेस्ट करते हैं दूसरा आप सब लोग लगातार जो है कवर कर रहे हैं भारत जोरो यात्रा को एक सवाल लोग बार बार पूछ रहे हैं कि क्या जोरने के लिए निकले हैं हमारे पास फेवी कॉल नहीं है और जो है हम फेवी कुई कुई ले करके नहीं चल रहे हैं भारत जोरो यात्रा का जो मेसेजिंग है उसमें सबसे पहले ये सवाल खुद से पूछना परेगा कि आपको आपकी कोई ऐसी चीज है जो टूटी है ये सवाल जब आप खुद से पूछेंगे तो इसका जवाब आपको मिलना शुरू हो जाएगा कि भारत जोरो यात्रा में हम क्या जोरने के लिए निकले हैं मेरे ख्याल से कोई भी नौजवान इस देश का जिसके पास सारी डिग्रियां है वो इंजिनेरिंग किया है एंबीए किया है पिएचडी किया है तमाम टेकनिकल एजुकेशन लेने के बाब जूद जब वो अपना सीवी ले करके जाता है और नौकरी नहीं मिलती है तब उमीदें तूटती है उस नौजवान की उस नौजवान के गर्ल फ्रेंड की या बॉइफ्रेंड की उसके मावाब की उसके दोस्तों की और ये जो उमीदें तूट रही है न विरुजगारी के चलते उस उमीद को जोरने के लिए हम निकले हैं जब आपको ये ख़वर आती है या आपको ये वीडियो देखते हैं कि किसे इनसान को उसके पहचान के चलते चाहे तिलक देखकर या टोपी देखकर उसके साथ मारपीट की जा रही है उसकी टांगे तोर दी गई है तब आपका दिल तूटता है उस तूटे हुए दिल को जोरने के लिए निकले हैं इसमें हमको कोई कनफ्यूजन नहीं है सरदार बल्लब भाई पटेल कॉंग्रेस पार्टी के नेता थे कॉंग्रेस पार्टी के प्रभावसाली नेता थे उन्होंने इस देश को और कॉंग्रेस पार्टी ने जोग्रफिकली भारत को जोड़ दिया है और जब भी उसको तोरने की कोशिस की जाती है तो Congress Party के नेता मजबूती से उसको निपटते हैं कल हम लोग इंद्रा जी को याद करेंगे चाहे जान गवानी पर जाए जमीन जो देश से जुड़ा हुआ है Congress Party को रहते हैं उसको कोई नहीं तोर सकता है लेकिन जो जो जोग्रफिकली हमारा देश इकठा है वो Emotionally भी इकठा रहे Emotionally इकठा होने का मतलब है कि हमारे पहचान के आधार पे हमारे विचार के आधार पे हमारे जिन्दगी जीने के तोर तरीके के आधार पर हमारी Economic Condition के आधार पर हमारी भासा बोली के आधार पर कोई हमको बाट ना सके और हम यह देखते हैं कि भारत में आज की तारीख में गरीब लगातार गरीब हो रहा है और गरीबों की संपत्ती लूट करके दो-चार लोगों को मजबूत बनाया जा रहा है तो यह जो अमीडी गरीबी की खाई है उस खाई को हम पाटना चाहते हैं जिस तरीके से आज small scale, medium scale industries बड़बाद हो रहे हैं नौजवानों को नौकरिया नहीं मिल रही है लाखों पोस्ट जो है वो सरकारी छेतरों में खाली परे हुएं vacancies हैं उस उम्मीद को हम जोरना चाहते हैं देश के अंदर हम देख रहे हैं कि लगातार राजनितिक culture ऐसा बनता जा रहा है कि अपने विरोधियों को चुप कड़ाया जाता है और यह सवाल बार-बार लोग पूछते थे विपक्ष कहां है जो लोग देखना चाहते हैं आँख में सूर्मा लगा गर के देख लें विपक्ष सरकों पे खड़ा है कॉंग्रेस पार्टी पहले भी लर रही थी लेकिन हमारा message नहीं पहुँच रहा था लोगों तक तो पार्टी ने ये तै किया कि हम लोगों तक पहुँचेंगे सीधे बिना किसी social media या media के वो रहे उनका समर्थन जितना मिलना है वो मिले लेकिन हम सीधे लोगों तक पहुँचेंगे जैसे महात्मा गांधी सीधे लोगों तक पहुँचते थे आज राहुल जी सीधे लोगों तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं एक तो ये सवाल आज कोई भी इमानदारी से समझ सकता है कि कॉंग्रेस पार्टी एक मजबूत विपक्ष की भूमिका सरकों पे निभा रही है और सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी निभा रही है कई बार ये confusion create किया जाता है यहां तेलंगना में भी ये confusion है कि बीजेपी से कौन लड़ेगा अबल तो बीजेपी से लड़ने का क्या मतलब है अगर बीजेपी से लरने का मतलब उसकी ही विचारधारा पे चलना है तो फिर वो को लड़ाई नहीं है उसको कहते हैं हमारे यहां कि सुडो बॉक्सिंग हो रहा है दिन में बॉक्सिंग करेंगे मीडिया स्टूडियो में बैठ करके बॉक्सिंग करेंगे और साम में पैग ल बीच में और इस देश ने हमेशा गांधी को चुना है आज भी गांधी को चुना परेगा और ये बात मैं आप से इमानदारी से साजा करना चाहता हूं जो राहुल जी के बारे में परसेप्शन बनाया गया लाखों करोड़ों खर्च करके और उस परसेप्शन के चलते जो हम कि खलबलाहट है और वो भारत जोरो यात्रा किस लिए हो रहा है इस पे नहीं बात कर रहे हैं जूता पे बात कर रहे हैं टी-शट पे बात कर रहे हैं कंटेनर पे बात कर रहे हैं तो उनको जूता टी-शट कंटेनर पे बात करने दीजिए हम आप से कहना चाहते हैं कि जब आ पढ़ रहे हैं तो एक बात हम आपको कह सकते हैं विश्वास के साथ उदैपूर राजस्थान में जब कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने जिसको हम कहते हैं उदैपूर डिकलेडेशन ये निरने लिया कि हम भारत जोरो यात्रा करेंगे तब वो निरने कॉंग्रेस कहते हैं कि ये यात्रा कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं कारकरताओं से आगे बढ़ करके आज के डेट में यात्रा देश की यात्रा बन चुकी है देश के लोगों की यात्रा बन चुकी है उनके इमुईदों की यात्रा बन चुकी है और इस यात्रा का उद्देश राजन का उद्देश है आप सब लोग आए हमको सुने हमारे जो है निताओं को आप सुन रहे हैं उनको कवर कर रहे हैं इसके लिए एक बार फिर से प्रेस के सभी सातियों को बहुत-बहुत धन्यवार बहुत शुक्रिया अपने का नहीं को सुना आज उनके दाधी भी बढ़ रहे ह यह लगातार यह लोग जो है भारत जोरो यात्रा का हिस्सा बने हुए सड़कों पर हैं चल रहे हैं सिर्फ इसलिए ताकि बेरोजगारी महेंगाई पर सरकार की आँख खुल जाए जो दही जम गई है उनके मूँ में कम से कम वो दीखी जाए उने कम से कम कि आज केतने प्र ढंटर रहे हैं जिसका समर्थन कर रहे हैं वह वाकरी मैं आपको खुदást कर रहा है और यहीं बात कंहिया रहरा है जो आप देखकर समझ गया हुआ होगा लेहाजा आप देखना होगा कि गुजरात में हिमाचल में चुनाब होने वाले ही हैं तरीक का एलान हो नहीं क्था है हमाचल का हो चुका है फर ससीन की पारेट ग को मस मी आ हेलोट को मिल चूक लेकिए तब से वो शामिल हुए हैं तब से कद उनका भरता ही जा रहा है और भारत जुरों का हिस्सा देखते हैं कि आने वाले वक्त में क्या कुछ होता है आज के लिए तरह ही मुझे दीजिए जाज़ो तुराव देखते रहे हैं